ऋत का शाब्दिक अर्थ है उचित या सही। इससे स्पष्ट होता है कि यह नैतिकता के नियम का सूचक है। वेदों में यह प्रारंभ में प्राकृतिक नियम था। वेदों में इसका प्रारंभिक अर्थ था वस्तुओं के मार्ग का नियम। अतः ऋत का अर्थ विश्व की व्यवस्था भी है। सूर्य, चंद्र एवं नक्षत्रों की नियमित गतियों से तथा दिवस व रात्रि के नियमित आने जाने से और ऋतुओं के नियमित क्रम में आने से प्रभावित ऋषियों ने इनमें नियम की खोज की और यही ऋत के नाम से सामने आया। इस तरह वैदिक आर्यों के लिए ऋत का नियम वह नियम था जिससे प्रकृति में सब कुछ एक व्यवस्था के अंतर्गत चलता है। इस तरह ऋत व्यवस्था का नियम बना। यह नियम इतना महत्वपूर्ण माना गया कि इसे जगत की सभी चीजों के पहले अस्तित्ववान कहा गया। इसी से समस्त जगत को अभिव्यक्त कहा गया। जगत परिवर्तनशील होने के कारण अनित्य कहा गया, जबकि ऋत नित्य है। इसे सबका पिता कहा गया। वेदों का यह प्राकृत नियम ही आगे चलकर नैतिक नियम बन गया। धीरे धीरे यह एक ऐसे सदाचार के मार्ग जिनका अनुसरण मनुष्य को करना चाहिए और सदाचार के नियम के अर्थों में प्रयोग होने लगा, जिनका पालन देवताओं के लिए भी आवश्यक है। ऋत का मार्ग ही सदाचार का मार्ग समझा गया, जो बुराइयों से भिन्न यथार्थ मार्ग है। यहाँ नियम एवं व्यवस्था नैतिकता की सीढ़ियां हैं। ऋत के संरक्षक ऋषियों ने इस नियम का संरक्षक वरुण देवता को स्वीकार किया। इसे गोपारितस्य अर्थात ऋत का संरक्षण कहा गया। वरुण के साथ मित्र नामक देव को भी ऋत का संरक्षक माना गया। वैसे तो सभी देवता इससे आबद्ध है। वे सभी इसे स्वीकार करते हैं और इसके अनुसार आचरण करते हैं। इसीलिए देवताओं को ऋतजात भी कहा गया है।